बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel study room. मैं मैं जो हूँ इस वक्त exercise four B question number nine करा रही हूँ, जो कि जिसमें हमने एक्सप्रेशंस जो हैं उनको एक्सपेंड करना है। इस पे कुछ स्पेशल algebraic identities हैं उनको यूज़ करते हुए। अच्छा, जो क्वेश्चन नंबर नाइन है, अभी तक सेवन और एट में और बाकी क्वेश्चंस में हमने जो यूज़ करा था वो ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी, ये परफेक्ट स्क्वायर के फार्मूले यूज़ किए थे हमने। लेकिन अब जो हमें यूज़ करना है इस क्वेश्चन नंबर नाइन में वो जो आइडेंटिटी है number three, A plus B into A minus B is equal to A square minus B square, ये आइडेंटिटी हमने यूज़ करनी है इस क्वेश्चन में। उससे पहले कुछ चीज़ें हम समझ लेते हैं। <clears throat> Algebraic expression है इसमें, ये देखिए कि three x minus five, three x minus five ये क्या है। अगर मैं ये देखूं कि इसमें कितनी टर्म्स हैं तो इसमें कितनी है, दो टर्म्स हैं, थ्री एक्स और माइनस फाइव, ये टू टर्म्स हैं। अब थ्री क्या है, थ्री जो है ये कोफिशिएंट ऑफ एक्स है, एक्स क्या है, एक्स वेरिएबल होता है, और माइनस फाइव क्या है, वो कांस्टेंट है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब कुछ और ये देख लीजिए कि अगर हमारे पास दो algebraic expressions हैं, suppose two x and three x, अब अगर मैं चाहूँ कि इनका प्रोडक्ट मुझे चाहिए तो two x into three x, तो जो कोफिशिएंट्स होते हैं और जो वेरिएबल्स होते हैं उनको सेपरेटली हम मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे टू एक्स का कोफिशिएंट है और इधर थ्री इस एक्स का कोफिशिएंट है, तो टू इंटू थ्री अलग मैंने मल्टीप्लाई करना है एंड एक्स इंटू एक्स ये अलग मल्टीप्लाई होगा। ये आ जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, एक्स इसकी भी पावर वन है और इसकी भी वन है, तो सिक्स एक्स स्क्वायर। अब ये सपोज कीजिए कि फर्स्ट ये है कि टू एक्स और है थ्री वाई, अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करती हूँ two x into three y, तो इसके कोफिशिएंट और इस वेरिएबल्स ये भी सेपरेटली मल्टीप्लाई होंगे, two into three and x into y, ये हो जाएगा सिक्स एक्स वाई। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। इसका क्वेश्चन नंबर नाइन का पार्ट ए है six p plus five into five minus six p. मेरे पास फॉर्मूला क्या है, वो ये है ए प्लस बी। इसको देख के ही अंदाज़ा हो रहा है कि इधर जो फॉर्मूला लगेगा वो ये वाला लगेगा, A plus B into A minus B. अब इधर ए और बी मुझे चूज करने हैं। सपोज करते हैं कि ये ए है, ये ए है और ये बी है, ये बी है, लेकिन इधर ए क्या है, इधर ए सिक्स पी हो रहा है और इधर बी जो है वो फाइव हो रहा है। तो अगर मैं इनकी पोजीशंस को चेंज कर देती हूँ, ये देखिए, अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ फाइव प्लस सिक्स पी और इसको ऐसे ही रहने दूँ, five minus six P. Five और सिक्स पी, इधर मैंने इनकी पोजीशन चेंज कर दी तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बिल्कुल वैसे ही रहेगा। अब हम, अब हमने ए और बी चूज़ कर लिया है, ये हो गया ए, ये है बी, इधर क्या है ए, ये ए और ये बी। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। हमें पता है कि A plus B into A minus B, ये किसके बराबर होता है, A square minus B square के। अब मैं आ, मुझे ये भी पता है कि ए जो है वो किसके बराबर है, फाइव के, और बी किसके बराबर है, सिक्स पी के। मुझे वैल्यूज पुट करनी है अपनी इस फॉर्मूले में। Six five P, five plus six P और five minus six P is equal to A plus B A minus B. ये ऐसे ही मैंने फॉर्मूले में लिख दिया। अब ए स्क्वायर क्या है, फाइव स्क्वायर माइनस बी क्या है, six P. Five square five into five होता है, minus six P, six into six, six को का स्क्वायर और पी का square, P into P, twenty five minus thirty six P square. अब हम इसका बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट क्या है, nine R minus four upon five Q plus four upon five Q. इधर इसको अगर मैं सपोज करती हूँ ये क्या है, ये भी यही फॉर्मूला इधर अप्लाई हो रहा है। इसको मैं कह देती हूँ ये मेरा ए है और ये जो है ये बी है। इधर क्या है ए और ये B, A minus B into A plus B, A minus B into A plus B, यही फॉर्मूला अप्लाई होगा। A plus B into A minus B कहें या A minus B into A plus B, एक ही बात होती है।
ए मेरे पास नाइन आर है और बी मेरे पास फोर क्यू अपॉन फाइव है। अब मैं ये वैल्यूज पुट करती हूँ। A plus B nine R upon nine R plus B की जगह बी की value four upon five Q. A minus B पे मैंने लिखना है नाइन आर माइनस बी क्या है four upon four Q upon five. Nine R plus four Q upon five और ये nine R minus four Q upon five is equal to A square minus B square. A क्या है? ए नाइन आर है माइनस बी क्या है? फोर क्यू अपॉन फाइव। ये स्क्वायरिंग है इसलिए मैंने कोफिशिएंट को एक दफ़ा मल्टीप्लाई कर दिया और फिर इनके वेरिएबल्स को मल्टीप्लाई कर दिया। Minus four into four Q into Q, five पर भी स्क्वायरिंग है इसलिए five into five. Eighty one R square minus four four ज़ा sixteen, sixteen Q into Q powers add हो जाएंगी one and one Q square upon five five ज़ा twenty five, Q square upon twenty. अब हम इसका सी पार्ट करते हैं। सी पार्ट है S upon two plus T upon three, T upon three minus S upon two. इधर भी यही आइडेंटिटी यूज होगी, A plus B A minus B. इसको देख के ही लग रहा है एक जो है वो ए प्लस बी हो है और एक ए माइनस बी है, लेकिन इनकी पोजीशन मुझे चेंज करनी होगी। जैसे पार्ट ए में किया था, इधर टी जो है वो ए है तो इधर एस अपॉन टू जो है वो ए बना हुआ है। तो अगर मैं इस इनकी पोजीशन चेंज कर दूं, अगर मैं ऐसे लिख दूं T upon three plus S upon two, तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैंने इसकी पोजीशन चेंज कर दी है और इस वाले को एज इट इज़ लिख दिया। अब मुझे पता है फॉर्मूला क्या है।
ये किसके बराबर होता है? A square minus B square के। मैं मुझे ए पता चल गया, बी भी पता चल गया है, मुझे वैल्यूज पुट करनी है। ए क्या है? T upon three plus B क्या है? S upon two. A plus B A minus B is equal to A क्या है? टी अपॉन थ्री इसका स्क्वायर माइनस बी क्या है? एस अपॉन टू इसका स्क्वायर, टी का square T into T upon three का square three into three minus S square S into S upon two square two into two और ये आएगा T square upon three into three nine minus S square upon four. अब हम इसका करते हैं, ये फाइनल इसका answer T upon three plus S upon two into T upon three minus S upon two, ये इनका प्रोडक्ट जो है इसका आंसर आ जाएगा T square upon nine minus S square upon four. अब हम करते हैं इसका पार्ट डी। डी पार्ट में ही कह रहे हैं you plus two और U minus two, U square plus four. अच्छा, इस पे मुझे देखकर ये अंदाज़ा हो रहा है कि ये जो है ये ए प्लस बी और ये ए माइनस बी का फॉर्मूला इस, इस पे लग रहा है, A plus B A minus B. अगर मैं इसको भूल जाती हूँ तो ये जो है इस पे A plus B A minus B का फॉर्मूला लग रहा है। ये किसके बराबर होता है? A square minus B square के। तो सबसे पहले मैं इसको सॉल्व करूंगी, फिर जो वैल्यू आएगी इस उसको मैं इस जगह पर पुट करके फिर आगे सॉल्व करेंगे। You plus two और you minus two, इधर A plus B A minus B is equal to A square minus B square, where A is equal to U, ये U जो है वो A है और 2 जो है B है।
मैंने वैल्यूज पुट करनी है इस फॉर्मूले में। U plus two u minus two is equal to a plus b, a minus b is equal to a square minus b square. A क्या है? U है, u square minus b क्या है? टू है, टू का स्क्वायर, और ये आ जाएगा u square minus two into two four. U plus two u minus two, ये आ रहा है u plus two और u minus two बराबर होता है u square minus four के। अब इस वैल्यू को मैंने पुट कर देना है यहाँ पर। अगर मैं इसको नाम दे दूँ इक्वेशन, या नाम नहीं दे रहे, मैं इसको ऐसी ही वैल्यू को पुट कर देती हूँ। U square minus four और u square plus four. अब इधर आगे मुझे इसको सॉल्व करना है। इसको देखकर भी लग रहा है कि ए, ये ए है और ये बी है, ये ए है और ये बी है। आगे हम इसको, इस पे भी फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। इधर A plus B A minus B is equal to A square minus B square. इधर ए क्या है? You square है, और बी क्या है? वो फोर है। मुझे वैल्यूज पुट करनी है। ए क्या है? U square plus four, U square minus four is equal to A square क्या है? U square square minus B क्या है? फोर और इसका स्क्वायर, you square का स्क्वायर, इसको मैं टू टाइम्स मल्टीप्लाई करूंगी, U square into U square minus four into four, ये हो जाएगा यू, तो इसकी पावर टू है और इसकी पावर टू, ये पावर्स ऐड हो जाएंगी, जब मल्टीप्लाई करते हैं पावर्स ऐड हो जाती हैं, बेसिस सेम है you and you, तो ये हो जाएगा four minus sixteen. U square plus four U square minus four is equal to U की पावर फोर माइनस सिक्सटीन।
मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.